नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr Neera Bhan, gynaecologist, obstetrician and laparoscopic surgeon with around 35 years of experience. हमने पहले एक video में बात करी कि ये यूट्रस या बच्चेदानी होती है, इसके दोनों साइड में ये fallopian tubes या नलके होती हैं। नलकियों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है क्योंकि एग यहाँ से रिलीज़ होके आता है, स्पर्म्स यहाँ से आते हैं और दोनों चीज़ें मिलती ट्यूब के अंदर हैं। इसलिए कम से कम एक ट्यूब का खुला होना तो बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बच्चा कैसे ठहरेगा, अंडा इधर रह जाएगा और स्पर्म इधर। तो दोस्तों, आज के इस video में हम इसी नलके के जांच के लिए जो सबसे कॉमनली यूज test है hysterosalpingogram, जिसे ब्रीफ में HSG कहते हैं, उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। हिस्ट्रस मतलब कि बच्चेदानी या यूट्रस, सेल्पिक्स यानी कि ट्यूब या नली। तो इसकी रंगीन एक्सरे होती है HSG. इसको करने से पहले हमें श्योर होना होता है कि आप प्रेग्नेंट नहीं और आपकी ब्लीडिंग नहीं हो रही, इसलिए इसे करने का बेस्ट टाइम होता है आपके पीरियड्स ख़त्म होने के बाद अगले 2-4 दिन में। जैसे कि अगर आपका पीरियड की ब्लीडिंग 3 दिन रह रही है तो चौथे, पाँचवें या छठे दिन कर लेते हैं। अगर 6 दिन रह रही है तो सते सातवें या आठवें दिन पे कर लेते हैं। इस जांच को करने से पहले आपको किसी प्रकार की नीचे की इन्फेक्शन नहीं होनी चाहिए। तो अगर आपको बदबूदार डिस्चार्ज या खुजली, जलन हो रही है उस एरिया में या नीचे दर्द हो रहा है, संपर्क में दर्द हो रहा है, तो पहले ही अपने गायनोकोलॉजिस्ट से मिलकर इसका पूरी तरह इलाज करा लें। और अगर आपको किसी चीज़ से एलर्जी है तो वो भी अपने डॉक्टर को ज़रूर बता दें। जिस दिन हमें जांच करनी होती है आपको पहले अपॉइंटमेंट लेना होता है और आपको हम एक्सरे रूम में एक बेड पर लिटाते हैं उसी पोजीशन में जिसमें हम आपका पैप स्मीयर या गायनी चेकअप करते हैं। नीचे के एरिया को एंटीसेप्टिक सोल्यूशन से सफ़ा करके इसमें एक पतला सा औजार डालते हैं जिसके थ्रू एक दवा डलती है जो कि एक रेडियो ओपेक दवा होती है। रेडियो ओपेक का मतलब है कि वो एक्सरे में सफ़ेद रंग की दिखती है और हम एक्सरे पे देख सकते हैं कि वो यूट्रस के अंदर बच्चेदानी से होती हुई नलकियों से लेके सारे एरिया में बिखर गई। अगर tubes खुली हैं तो ये बिखर जाएगी, पर अगर tubes बंद हैं तो ये रुकी रहेगी यहाँ पे। तो ये न केवल हमें ये HSG बताता है कि tubes खुली हैं या बंद है, पर ये भी बता देता है कि किस लेवल से बंद है, यहाँ से बंद है, यहाँ से बंद है या यहाँ से बंद है, जिसके हिसाब से हमारे को आगे आपका इलाज ऑफर करना पड़ता है। इसमें यह भी पता चल जाता है कि यूट्रस की शेप में कोई एबनॉर्मलिटी तो नहीं है या इसमें कोई रसौली, अंदर की तरफ का फाइब्रॉइड, पॉलिप तो नहीं है। अगर आपके बच्चेदानी में जाले हैं जिसे एशरमैन सिंड्रोम कहते हैं, जो कई बार पहले डीएनसी वगैरह से हो सकते हैं और infertility कर सकते हैं, उसका भी पता अक्सर इससे चल जाता है।
Tubes में अगर पानी भरा हो, जिसे हाइड्रोसेल्पिंग्स कहते हैं, उसकी जानकारी भी HSG से मिल जाती है। यही नहीं, अगर आपके tubes में पतले पतले जाले हैं, जैसे कि कमरे में कई बार लग जाते हैं, तो अगर नीचे से हम बहुत प्रेशर से डाई पुश करें, दवा पुश करें, तो कई बार ये भी ब्रेक हो जाते हैं। और इसीलिए कहा जाता है कि HSG के बाद अगले तीन चार महीने प्रेगनेंसी होने का चांस ज़्यादा होता है। तो कुछ क्रैम्पिंग पेन और ब्लीडिंग हो सकती है। ज़्यादातर लड़कियां इसको सिर्फ दर्द की दवा और टीके के साथ करवा लेती हैं, जिसके लिए आपको खाली पेट नहीं आना पड़ता और आधे से एक घंटे में आप फ्री हो जाते हैं। पर जो लोग दर्द से ज़्यादा सेंसिटिव हैं या नहीं सह पाते दर्द, उन लोगों को जनरल एनेस्थीसिया यानी कि पूरा बेहोश करके भी HSG कर लेते हैं। उसके लिए आपको खाली पेट आना पड़ता है, कई घंटे अस्पताल में रहना पड़ता है और उस प्रोसीजर से पहले बेहोशी के डॉक्टर से मिलके टेस्ट वगैरह करके एनेस्थीसिया क्लियरेंस लेनी पड़ती है। HSG के बाद हम आपको कुछ दर्द की दवाइयाँ और एंटीबायोटिक्स देते हैं ताकि आपके इन्फेक्शन ना हो, पर फिर भी आपके क्रैम्पिंग पेन और थोड़ी बहुत स्पॉटिंग कुछ दिन तक रह सकती है। आपको हमेशा एक साथ में किसी को लेके जाना चाहिए, क्योंकि अगर दर्द हो तो कोई आपको ड्राइव बैक कर सके। कभी-कभी इतना दर्द होता है कि लोगों को बिल्कुल टाइट रख लेते हैं लोग अपना हिस्सा और tubes जो है वो स्पैज़म में चली जाती हैं, तो रिपोर्ट आ जाती है blocked tubes, पर एक्चुअली वो खुली होती हैं। तो HSG हमेशा करेक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं देता, कभी-कभी गलत रिपोर्ट भी दे सकता है। तो ऐसे परिस्थिति में जो गोल्ड स्टैंडर्ड या सबसे रिलायबल जांच है tubes को परखने के लिए, वो होती है लेप्रोस्कोपी, यानी कि दूरबीन का ऑपरेशन, जिसमें हम नीचे से एक दवा डाल के आपके टमी के थ्रू बेहोश करके छोटे-छोटे निक्स के साथ देख सकते हैं कि tubes खुली हैं या नहीं है, और उसी के साथ उसका उसी सिटिंग में इलाज भी कर सकते हैं। मैं आशा करती हूँ कि ये जानकारी आपको लाभदायक रही और आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट video के साथ हम आपको जल्द ही मिलेंगे। नमस्कार।